हेलो दोस्तों, आपका Improve Learning With Aditya channel में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज है 17 July और 17 July से रिलेटेड करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन हैं वो मैं आप लोगों के सामने लेके आया हूं। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करके अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे मैं कोई वीडियो अगर इस चैनल पर अपलोड करूँगा तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक ज़रूर किया कीजिए। इसके अलावा मैं इस चैनल पे संविधान से रिलेटेड, जीएस के और दूसरे जो पार्ट्स हैं उनकी वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है और भी आगे मैं इस चैनल पे अपलोड करता रहूँगा। और डेली शाम के समय में टेट सीटेट से रिलेटेड टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस जो एग्जाम में आने के लिए बहुत ही ज़्यादा जिनकी प्रोबेबिलिटी है उनको मैं आप लोगों के सामने लेके आता हूं। तो अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको आगामी एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा सहायता मिल सकती है। चलिए हम आज के पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है कि अभी अमित शाह द्वारा भारत के किस शहर में सीआरपीएफ के राष्ट्रीय वृक्षारोपण अभियान का शुभारंभ किया गया? तो दोस्तों अभी गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा भारत के गुरुग्राम शहर, जो कि हरियाणा का एक शहर है, वहाँ पर सीआरपीएफ के राष्ट्रीय वृक्षारोपण अभियान का शुभारंभ किया गया है। अच्छा, अब एक गुरुग्राम हरियाणा में है, तो चलिए हम हरियाणा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। दोस्तों हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़। इसके अलावा चंडीगढ़ खुद अपने आप में एक यूनियन टेरिटरी है और पंजाब की भी कैपिटल है चंडीगढ़। हरियाणा के मुख्यमंत्री की बात करें तो है मनोहर लाल खट्टर, राज्यपाल हैं सत्यदेव नारायण आर्य। विधानसभा में कुल सीटों की बात करें तो है नब्बे, राज्यसभा में सीटों की बात करें तो पाँच, लोकसभा में कुल सीटें हैं दस और प्रति व्यक्ति आय के आधार पर यह देश का दूसरा सबसे धनी राज्य है और भारत के सबसे अधिक ग्रामीण करोड़पति भी इसी राज्य में है, ये आप जरूर याद रखिएगा। उन्नीस सौ छियासठ में भारत के सत्रहवें राज्य के रूप में इसे पहचान मिली। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में बीस हजार करोड़ से अधिक की ग्यारह राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन एवं शिलान्यास किया? दोस्तों अभी केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने हरियाणा में बीस हजार करोड़ से अधिक की ग्यारह राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन एवं शिलान्यास किया।
हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी किस देश के प्रधानमंत्री इलियास फाकफाक ने इस्तीफा दिया है? तो दोस्तों अभी इलियास फाकफाक ने ट्यूनीसिया के प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दिया है। अच्छा, अब इन्होंने इस्तीफा दिया है ट्यूनीसिया के प्रधानमंत्री पद से, तो चलिए हम ट्यूनीसिया के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। दोस्तों ट्यूनीसिया की कैपिटल है तूनिस, इसकी राजभाषा है अरबी, प्रधानमंत्री है हबीब एस्सीद और राष्ट्रपति हैं बजी कैद ई सब्सी और ट्यूनीसिया की करेंसी है दीनार। इतना आप लोग इससे याद रखिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में एएआई ने नागरिक उड्डयन क्षेत्र में सहयोग के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो दोस्तों अभी एएआई ने नागरिक उड्डयन क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड अर्थात बीईएल के साथ समझौता किया है। चलिए सबसे पहले हम एएआई के बारे में देख लेते हैं। तो दोस्तों एएआई का पूरा नाम है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया तथा बीईएल का पूरा नाम है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। दोस्तों इनके बीच में एक समझौता हुआ है जिसका उद्देश्य है एशिया प्रशांत क्षेत्र में हवाई एयरपोर्ट कारोबार में उभरते वैश्विक बाजारों में शामिल होना। दोस्तों यह साझेदारी घरेलू नागरिक विमानन व्यापार के साथ साथ दक्षिण पूर्व एशियाई, अफ्रीकी और लैटिन अमेरिकी नागरिक विमानन बाजारों में उतरने के लिए बीईएल की मदद करेंगी। दोस्तों ये एमओयू भविष्य में नागरिक उड्डयन उद्योग को गति देने में भी सहायक हो सकता है। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी किस देश ने 2027 तक चीनी कंपनी हुआवेई 5G उपकरण को अपने देश से बाहर करने की घोषणा की है? तो दोस्तों अभी ब्रिटेन ने 2027 तक चीनी कंपनी हुआवेई को अपने देश से बाहर करने की घोषणा की है। तो हम सबसे पहले ब्रिटेन के बारे में देख लेते हैं। दोस्तों ब्रिटेन को यूनाइटेड किंगडम भी कहते हैं, जिसकी कैपिटल है लंदन। क्वीन है महारानी एलिजाबेथ द्वितीय, प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन और यूनाइटेड किंगडम जो है वो ग्रेट ब्रिटेन और उत्तरी आयरलैंड से मिलकर बना है। यह अटलांटिक सागर, उत्तरी सागर, इंग्लिश चैनल और आयरिश सागर से घिरा हुआ है। अब बात करते हैं चीन की। तो दोस्तों चीन की कैपिटल है बीजिंग, राष्ट्रपति हैं जी जिनपिंग, करेंसी है रेनमिनबी और अभी हाल ही में चीन ने अपना रक्षा बजट बढ़ाकर एक सौ उन्यासी अरब अमेरिकी डॉलर कर लिया है।
दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी किस राज्य सरकार ने अपने राज्य में एसिड हमले के पीड़ितों को पाँच हजार रुपये की मासिक वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए एक प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो दोस्तों अभी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने अपने राज्य में एसिड हमले से पीड़ित लोगों को पाँच हजार की मासिक वित्तीय सहायता प्रदान करने वाले एक प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। अब ये मंजूरी दी है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने, तो चलिए मध्य प्रदेश के बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं। दोस्तों मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल हैं लालजी टंडन और विधानसभा में कुल सीटें हैं 231, राज्यसभा में कुल सीटें हैं 11, लोकसभा में कुल सीटें हैं 29 और मध्य प्रदेश में ही कान्हा टाइगर रिजर्व है जहां पर भारत के सबसे अधिक बाघ पाए जाते हैं और पूरे विश्व के भी सबसे अधिक बाघ जो हैं वो इंडिया में ही पाए जाते हैं, जो लगभग 75% हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि भी स्पोर्ट अड्डा के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं? तो दोस्तों अभी स्पोर्ट अड्डा के नए ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं, आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे ब्रेट ली, ये पूर्व क्रिकेटर हैं ऑस्ट्रेलिया के, इन्हें ही अभी स्पोर्ट अड्डा का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। जो स्पोर्ट अड्डा है ये एक इंडियन मैगजीन है जो स्पोर्ट्स रिलेटेड जो कंटेंट होते हैं उन्हें अपनी मैगजीन में छापती है। तो अभी इन्होंने क्या किया है कि ब्रेट ली को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी मानव संसाधन मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने दुनिया की सबसे सस्ती COVID-19 डायग्नोस्टिक किट कोरोश्योर को लॉन्च किया है, यह किस आईआईटी द्वारा विकसित किया गया है? तो दोस्तों जो कोरोश्योर है ये आईआईटी दिल्ली के द्वारा लॉन्च किया गया है और ये है हमारे मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक जी। अच्छा, जो बगल में लिखा है ये इनकी स्थापना कब हुई थी उसके बारे में मैंने लिखा है। तो आईआईटी दिल्ली की स्थापना हुई है 1961 में, आईआईटी धनबाद की स्थापना हुई थी 1926 में, आईआईटी मुंबई, मुंबई की स्थापना हुई है 1958 में और आईआईटी कानपुर की स्थापना हुई है उन्नीस सौ उनसठ में। हम पहले कोरोश्योर के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो दोस्तों ये दुनिया की सबसे सस्ती जांच किट है। इसके पहले जो मार्केट में उपलब्ध जांच किट है उसकी कीमत लगभग 4500 के आसपास है, लेकिन ये जो अभी आईआईटी दिल्ली के द्वारा जो जांच किट बनाई गई है COVID-19 की, इसकी कीमत है बस 650 रुपये और इसको आप सरकारी लैब या अस्पताल आईसीएमआर के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। जबकि अगर आपको इसे निजी अस्पताल से खरीदना है तो आप सीधे उसे पैसे देकर इसे खरीद सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इससे क्या होगा, जो COVID-19 की जांच है उसमें तेज़ी आएगी। कहाँ पैंतालीस सौ रुपये लगते थे और अब कहाँ छः सौ पचास रुपये में ही COVID-19 की जांच हो जाएगी।
ये देखिए, यही है कोरोश्योर, जिसे अप्रूव्ड किया गया है आईसीएमआर ने और आईआईटी दिल्ली के द्वारा इसे बनाया गया है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी किस संस्थान ने भारत का पहला स्वदेशी निमोनिया संयुग्म टीका न्यूमोकोकल पॉलीसेकेराइड को विकसित किया है? तो दोस्तों अभी सीरम संस्थान पुणे ने ये जो टीका है न्यूमोकोकल पॉलीसेकेराइड को विकसित किया है। हम थोड़ा सा सीरम संस्थान पुणे के बारे में जान लेते हैं। तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियासठ में। संस्थापक इसके थे साइरस पूनावाला, इसके प्रमुख हैं अदर पूनावाला और इसका हेडक्वार्टर है पुणे महाराष्ट्र में। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी किस राज्य की पोवा रिजर्व फॉरेस्ट को राष्ट्रीय उद्यान में बदलने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों अभी आसाम के जो पोवा रिजर्व फॉरेस्ट है उसको राष्ट्रीय उद्यान में बदलने की घोषणा की गई है। दोस्तों अभी अगर लेटेस्ट न्यूज़ की बात करें तो आसाम में बाढ़ की वजह से जो वहाँ का काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है वो बहुत ज़्यादा क्षतिग्रस्त हो गया है, जो कि एक सींग वाले गैंडे के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध था। तो हम सबसे पहले आसाम के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। दोस्तों आसाम की कैपिटल है दिसपुर, मुख्यमंत्री हैं सर्वानंद सोनोवाल, राज्यपाल हैं जगदीश मुखी और असम भारत का पहला ऐसा राज्य है जहां पर AFSPA अर्थात armed forces special power act लगाया गया था। दोस्तों असम में कुल 34.2% मुस्लिम आबादी है और यह संख्या किसी भी गैर मुस्लिम राज्य से बहुत ज़्यादा है। असम दुनिया की दूसरी ऐसी जगह है जहां पर पेट्रोलियम की खोज हुई थी। अभी आपको बताया मैंने काजीरंगा नेशनल पार्क और मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में हिस्सा मिला है, जो कि यहीं आसाम में ही है। दोस्तों काजीरंगा नेशनल पार्क जो अभी आपको बताया एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। ब्रह्मपुत्र नदी जो यहाँ से गुजरती है जब आसाम से, तो लगभग 10 किलोमीटर तक चौड़ी हो जाती है, उसकी चौड़ाई मतलब बढ़ जाती है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी भारतीय रेलवे द्वारा कोरोना वायरस महामारी के संक्रमण को रोकने के लिए किस कोच का निर्माण किया गया है? तो दोस्तों जिस कोच का निर्माण किया गया उसका नाम है पोस्ट COVID-19 कोच। अब इसका निर्माण भारतीय रेलवे के द्वारा किया गया। तो चलिए भारतीय रेलवे के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। दोस्तों यह भारत सरकार द्वारा विकसित नियंत्रित सार्वजनिक रेल सेवा है, इसे भारतीय रेल भी कहते हैं।
इसकी कुल लंबाई है सड़सठ हज़ार चार सौ पंद्रह किलोमीटर और भारतीय रेलवे रोजाना लगभग ढाई करोड़ यात्रियों को उनके मंजिल तक पहुंचाती है, जो कि ऑस्ट्रेलिया की कुल आबादी के बराबर है। दोस्तों, इसकी स्थापना हुई थी 8 मई 1845 को, जबकि इसका राष्ट्रीयकरण किया गया उन्नीस सौ इक्यावन में। दोस्तों, हेडक्वार्टर इसका है नई दिल्ली में। केंद्रीय मंत्री हैं इसके पीयूष गोयल और रेल राज्य मंत्री हैं सुरेश अंगड़ी। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष हैं वीके यादव, इसके पहले थे अश्विनी लोहानी। दोस्तों, पहली यात्री ट्रेन अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने तक चली थी, जो लगभग 34 किलोमीटर की डिस्टेंस ट्रेवल की थी। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी किसे infra business leader of the year award से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों, अभी जो फोटो में दिखाई दे रहे हैं वेद प्रकाश दुदेजा को infra business leader of the year award से सम्मानित किया गया है। दोस्तों, ये आर एल डी ए अर्थात रेल लैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी के उपाध्यक्ष भी हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी किस देश ने कैमरा ट्रैपिंग के जरिए दुनिया का सबसे बड़ा वन्य जीव सर्वेक्षण का कीर्तिमान बनाकर Guinness book of world record में जगह बनाई है? तो दोस्तों, अपने देश भारत ने अभी कैमरा ट्रैपिंग के जरिए दुनिया का सबसे बड़ा वन्य जीव संरक्षण करके Guinness book of world record में जगह बनाई है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में भारतीय सेना ने किस देश से बहत्तर हजार एस आई जी सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल खरीदने की घोषणा की है? तो दोस्तों, अभी भारत ने संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से लगभग बहत्तर हजार एस आई जी सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल खरीदने की घोषणा की है। तो सबसे पहले हम संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के बारे में देख लेते हैं। दोस्तों, इसकी कैपिटल है वाशिंगटन डीसी, राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप, मुख्य न्यायाधीश हैं जॉन रॉबर्ट्स और करेंसी है यूएस डॉलर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी रुरेंद्र टंडन को हाल ही में किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों, अभी रुरेंद्र टंडन को अफगानिस्तान में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। अफगानिस्तान के बारे में देख लेते हैं तो अफगानिस्तान की कैपिटल है काबुल, राष्ट्रपति हैं अशरफ गनी अहमद जई, प्रधानमंत्री हैं अब्दुल्ला अब्दुल्ला। स्थापना हुई अक्टूबर सत्रह सौ सैंतालीस को। यूनाइटेड किंगडम से स्वतंत्रता मिली थी 19 अगस्त 1919 को और इसकी करेंसी है अफगानी।
हमारा अगला क्वेश्चन है कि अभी किसे USIBC ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? दोस्तों अभी एन चंद्रशेखरन जो कि टाटा के अध्यक्ष हैं और जिम टैकलेट जो कि लॉकहीड मार्टिन के अध्यक्ष हैं, इन दोनों लोगों को USIBC ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया है। दोस्तों ये हैं एन चंद्रशेखरन और ये हैं जिम टैकलेट, और इन्हें ही अभी USIBC ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इसे लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कीजिए तथा अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए।